हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर में आज लेखपाल के विषय में एक आर्टिकल छपा हुआ है, आया है। तो इसके विषय में आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि इसकी, इसका प्रोसेस क्या, इसकी प्रक्रिया क्या रहने वाला है और इसके विषय में कहाँ से क्या इसका फॉर्म कैसे अप्लाई होगा, कितने पदों पर भर्ती होगी, तो इन सब के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। A lot to know, a lot to discuss. First of all friends, कि राजस्व विभाग, इसका आर्टिकल में है कि राजस्व विभाग में आठ हज़ार दो सौ उनचास पदों पर इसकी पूरी भर्ती प्रक्रिया होनी है। तो इसका क्या क्या है प्रोसीजर, क्या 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 प्रक्रिया है, क्या क्या दिया हुआ है फ्रेंड्स, तो हम इसके बारे में बताते हैं कि दिया हुआ है कि उत्तर प्रदेश के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने युवाओं को नौकरी देने की दिशा में काम शुरू कर दिया है। सबसे पहले राजस्व विभाग में खाली पड़े आठ हज़ार दो सौ उनचास पद, आठ हज़ार दो सौ उनचास पदों पर भर्ती का विज्ञापन निकाला जाएगा। और इसके विषय में बताया गया है कि आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के युवाओं को इसमें दस फीसदी आरक्षण भी देने की प्रावधान किया जाएगा। फ्रेंड्स, इसकी जो इसकी नियुक्ति प्रक्रिया है वो बताया गया बताया गया है इसमें कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में राजस्व विभाग में खाली पदों पर भर्ती के लिए जो प्रस्ताव प्राप्त हो चुके हैं और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग वर्ग के कोटे की दस प्रतिशत सीटें निर्धारित होने के बाद भर्ती संबंधी विज्ञापन निकाला जाएगा। सिर्फ ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। फ्रेंड्स, इसमें जो भी इसका एग्ज़ाम प्रोसीजर होने वाला है वो सिर्फ ऑनलाइन दिया जाएगा, जिससे कोरोना काल में युवाओं को किसी तरह की असुविधा ना हो ना होने पाए। आयोग का सूत्रों का कहना है कि आवेदन आवेदन लेने के बाद तीन माह के अंदर इसकी परीक्षा कराई जाएंगी। यदि यानी आप जब फॉर्म अप्लाई करेंगे तो उसके तीन महीना बाद आपका एग्ज़ाम होगा और जिसमें जिससे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की घोषणा के मुताबिक छः माह में पात्रों को नौकरी दे दी जाएगी, ऐसा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा ये बताया गया है। उनके द्वारा ये उनकी द्वारा ये घोषणा की गई है। भर्ती की प्रक्रिया क्या रहने वाली फ्रेंड्स, तो इसके विषय में हम लोग डिस्कस करें सबसे पहले कि ऐसा आवेदन कैसे करना होगा इसके विषय में कि उत्तर प्रदेश के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की अधिकृत website U P triple S C government dot in कि अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन के लिए शुल्क जमा करने करते हुए उसका चालान प्राप्त करना होगा। आवेदन के साथ पदवार या योग्यता संबंधी प्रमाण पत्र और ई चालान भी जमा करना होगा। नेक्स्ट इसके विषय में बताया गया है कि भर्ती के लिए भर्तियों के लिए तैयार जो तैयारियां हैं वो काफ़ी तेज़ कर दी गई हैं फ्रेंड्स। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने भर्ती के लिए भर्ती के लिए तैयारी तेज कर दी है। जिन विभागों से पहले प्रस्ताव आए थे उनका परीक्षण शुरू कर दिया गया है।
आयोग पदवार भर्ती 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 संबंधी विज्ञापन निकालने का भी, भी विचार की जा रही है, इस जिसकी प्रक्रिया जल्दी पूरी की जा सकेगी। ये योगी आदित्यनाथ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा ये घोषणा किया गया है, जिसके विषय में हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर में फ्रेंड्स कितनी कितनी कौन कौन से पदों पे भर्तियां होनी है उसके विषय में हम लोग देखते हैं कि लेखपाल की जो भी वैकेंसी आने वाली है वो सात हज़ार उन्नीस यानी सेवन थाउजेंड नाइनटीन पदों पर होगी। राजस्व निरीक्षक एक हज़ार तिहत्तर और वरिष्ठ सहायक जो होंगे फ्रेंड्स वो फिफ्टी थ्री और कनिष्ठ सहायक वन हंड्रेड फोर। तो टोटल आठ हज़ार दो सौ उनचास, टोटल जो जो भी इसके विभाग में होंगे टोटल आठ हज़ार दो सौ उनचास पदों पर इसकी होगी भर्तियाँ होंगी, यानी eight thousand two hundred forty nine पदों पर। लेखपाल, राजस्व निरीक्षक, वरिष्ठ सहायक और कनिष्ठ सहायक, ये चार ऑप्शन इसके चार दिए होंगे और इस इन इन पदों पर इनकी भर्तियाँ होनी हैं। और इसके विषय में एक और चीज़ बताया गया है इसमें कि त्रुटि ठीक करने का मौका भी दिया जाएगा। जैसे ऑनलाइन जब भी ऑनलाइन आवेदन करते वक्त जब भी कोई मिस्टेक हो जाता है उसमें तो उसको आयोग की वेबसाइट पर जा कर के उसको सही किया जा सकता है। तो ये इसके कुछ हिंदुस्तान की न्यूज़पेपर की एक आर्टिकल है, इसके विषय में बताया गया फ्रेंड्स। इसका एग्ज़ाम प्रोसीजर क्या रहने वाला है, इसके सिलेबस के विषय में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका जो भी सिलेबस है फ्रेंड्स वो इसके चार, इसको चार सेक्टर में इसको डिवाइड किया गया है। सबसे पहले friends Hindi, math, Hindi, math, general knowledge और rural development and rural society, यानी हिंदी, गणित, सामान्य विज्ञान और ग्राम समाज एवं विकास। तो हिंदी के फ्रेंड्स 25 क्वेश्चन होंगे जो कि 25 नंबर के होंगे, मैथ के 25 क्वेश्चन और 25 नंबर के, इसी तरीके से सामान्य ज्ञान की 25 क्वेश्चन 25 नंबर के और ग्राम समाज एवं विकास के भी 25 क्वेश्चन 25 नंबर के, यानी टोटल 100 क्वेश्चन होंगे 100 नंबर के ये किए जाएंगे। अब इसकी विज्ञापन की प्रक्रिया फ्रेंड्स जब आ जाएगी, आने की उम्मीद तो जल्दी है, अब देखिए, और तुरंत इसके बाद इसका एग्ज़ाम दो तीन महीने बाद इसका एग्ज़ाम होगा। तो thank you for my watching video, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.